स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
अच्छा भारतीय क्रिकेट का एक स्वर्णिम दौर था। वो दौर शायद टेस्ट क्रिकेट में शुरू होता है 2002 से लेकर 2011 तक। लेकिन एक ऐसा दौर भी था जहाँ पर भारत ने वर्ल्ड कप जीता, वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीता, टेस्ट क्रिकेट में नंबर एक बने। और उस वक्त लोग ये नहीं कहते थे कि भारत नंबर एक है क्योंकि पैसा है भारत में, इसलिए क्योंकि उस वक्त भारत की टीम शानदार थी दोनों फॉर्मेट्स में। मेरे साथ उस टीम के एक नायक हैं जिनका नाम है gautam gambhir। और गौतम ने कुछ दिन पहले यह कहा कि बस अब और नहीं, मैं काफ़ी क्रिकेट खेला, भारत के लिए खेला, अपने स्टेट के लिए खेला, आईपीएल में खेला, लेकिन अब मुझे और आगे कुछ दिखता नहीं। हालाँकि गौतम, मेरा ये मानना है कि जब आप World Cup 2011 man of the match final में रह गए, हालाँकि आपने सबसे ज़्यादा रन बनाए, वर्ल्ड टी ट्वेंटी फाइनल में आपने सबसे ज़्यादा रन बनाए, ऐसे खिलाड़ी का एकदम से वनडे करियर एक साल बाद खत्म हो गया, ये तो मुझे उसी वक्त थोड़ा सा अजीब लगता था। मेरा सवाल पहला आपसे ये है, रादर देन मैं बहुत ज़्यादा पीछे जाऊँ कि आपने क्या किया, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपको गिला है जो आप नहीं कर पाए, क्योंकि छह साल हो गए इस बात को भी, छह साल आप अपने अंदर कैसे लड़ते रहे कि मैं वापस आ सकता हूँ, वापस आ सकता हूँ, वापस आ सकता हूँ।
देखिए, सबसे बड़ा गिला एक ही चीज़ का है कि मेरे टेस्ट फॉर्म, और टेस्ट फॉर्म भी वो जब मैंने लास्ट सीरीज़ खेली थी उसमें साढ़े तीन सौ रन बनाए थे इंग्लैंड के अगेंस्ट, जो हम वो टेस्ट सीरीज़ हारे थे एट होम जब एलिस्टर कुक कैप्टन था, उसके फॉर्म पे मेरे को वनडे क्रिकेट से भी ड्रॉप किया गया। अगर आप, अगर आप आज देखो तो आपको एक फॉर्मेट से ड्रॉप किया जाता है, सारे फॉर्मेट से ड्रॉप नहीं किया जाता। और शायद 2012 में मैं नंबर सेवन या एट था आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में और, uh, सेकेंड हाईएस्ट रन गेटर था इंडिया के लिए, और उसके बावजूद जब ड्रॉप हुआ उसके बाद मैंने वनडे क्रिकेट में कोई कमबैक नहीं किया। वो थोड़ा अनफॉर्चुनेट था, वो थोड़ा आई थिंक, uh, बहुत मुश्किल से एक्सेप्ट भी किया गया था, बिकॉज मुझे लग रहा था कि अगर लोगों को लग रहा है कि मैंने बहुत टाइम से टेस्ट, uh, टेस्ट क्रिकेट में हंड्रेड नहीं बनाया, बिकॉज उस टाइम पे क्या होता था कि अगर आप हंड्रेड नहीं बना रहे तो मतलब आप फेलियर हो। अ, अगर आप हाल ही की उस सीरीज़ में देखो जो मैंने लास्ट टेस्ट सीरीज़ खेली थी इंग्लैंड के अगेंस्ट, उसमें मेरे चार टेस्ट मैच में पाँच, पाँच पचास थे और उसके बावजूद ड्रॉप हुआ। फिर उसके बाद वनडे क्रिकेट से भी ड्रॉप हुआ। तो आई थिंक वो जो वनडे क्रिकेट से ड्रॉप हुआ था ना, वो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग था, वो ज़्यादा एक्सेप्ट करना।
नहीं, लेकिन ये छह साल आप लड़ते रहे, छह साल वनडे क्रिकेट के लिहाज से और पाँच साल टेस्ट क्रिकेट के लिहाज से, आसान नहीं होता होगा कि आप छोटी-छोटी जगह जाकर रणजी ट्रॉफी मैच खेलो, क्लब के मैच खेलो, इस उम्मीद में कि मैं क्रिकेट तो खेल रहा हूं लेकिन एक बार फिर भारत के लिए खेलूंगा। इस दौरान आपका एक कमबैक हुआ, उसमें भी परफॉर्मेंस ठीक-ठाक ही थी, उसके बाद उसमें भी दोबारा मौका नहीं दिया गया आपको,
देखिए, 2012 के बाद दो कमबैक हुए, एक 2014 में इंग्लैंड जहाँ पर सिर्फ दो टेस्ट मैच खेला, उधर रन नहीं बनाए, उसके बाद आके ड्रॉप हो गया, किसी के भी नहीं बने थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ड्रॉप सिर्फ मैं ही हुआ था उस साइड से।
किसी के भी नहीं बने थे।
फिर 2016 में जहाँ पर दो टेस्ट मैच खेला, उसके बाद ड्रॉप हो गया। तो आप देखें 2012 से लेकर 2018 तक सिर्फ चार टेस्ट मैच खेले, बट अगेन नो रिग्रेट। मुझे लगता है कि जितना जितना आप कर सकते थे देश के लिए उतना आपने किया। और अल्टीमेटली मैंने हमेशा ये छोटे बच्चों को भी यही बात बोली है कि अगर आप सिर्फ प्लेटफॉर्म देख के अपनी क्रिकेट खेलेंगे, अगर आप प्लेटफॉर्म सोच के अपनी क्रिकेट खेलेंगे तो आप हमेशा फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे। आप खेलना इंडिया के लिए चाहते हैं और आप, आपका दिमाग इंडिया खेलने में है और आप कंसंट्रेट रणजी ट्रॉफी में नहीं कर रहे, ना तो आप वहाँ पर हैं और जहाँ पर आप हैं वहाँ पर भी कंसंट्रेट नहीं कर सके, कर सकते। तो मैंने हमेशा ये सोचा था कि जब मैं ड्रॉप हुआ था I think Ranji trophy भी बहुत कम लोगों को मिलती है खेलने को, और रणजी ट्रॉफी खेलने के लिए भी लोग हज़ारों बच्चे एक ड्रीम करते हैं कि हम दिल्ली के रणजी ट्रॉफी के ड्रेसिंग रूम में बैठें। तो अगर मैं वो एक फॉर्चुनेट लड़का हूँ तो कोशिश करूँ कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा रन बना सकूँ और टीम को जिताऊँ, because ultimately आपका एम टीम को जिताना होता है और खुशी वाले ड्रेसिंग रूम में आना होता है। तो I think उसी वजह से, इसी एटीट्यूड की वजह से मैं इतने साल खेल पाया, नहीं तो I think I would have retired long time back.
अट्ठावन टेस्ट मैच एक बड़ा पैमाना होता है जिसमें आपके नौ टेस्ट सेंचुरीज हैं, उसके अलावा वनडे में आपकी ग्यारह शतक हैं। पीछे मुड़ के अपने करियर को किस तरह से देखते हैं आप? आपने कंट्रीब्यूट किया या आप बहुत खुश हैं?
देखिए ऑब्वियसली कहीं ना कहीं रिग्रेट्स हैं। सबसे बड़ा रिग्रेट एक ही है कि 2011 में जब आप वर्ल्ड का वर्ल्ड चैम्पियंस थे, उसके बाद आपको 2015 में उसको डिफेंड करने का मौका नहीं मिला। और शायद मैं ही एक ऐसा खिलाड़ी हूँ जिसने एक ही वर्ल्ड कप खेला है, 50 ओवर वर्ल्ड कप खेला है।
उस सारे उसमें।
हाँ, अगर आप देखें एक ही 50 ओवर वर्ल्ड कप खेला है। अनफॉर्चुनेट चीज़ ये है कि एक वर्ल्ड कप 50 ओवर खेला और उसी के विनिंग में विनिंग मेंबर बन गए। बिकॉज़ जब when I was growing up तो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट 50 ओवर वर्ल्ड कप था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बहुत बाद में आया है, बट मेरी एक ड्रीम थी कि to become a part of a winning world cup team और देश को वर्ल्ड कप जिताना। तो आप एक वर्ल्ड कप खेले, उसके बाद उसी वर्ल्ड कप में आप जीत गए, तो इससे बड़ी चीज़ कुछ नहीं हो सकती। लेकिन रिग्रेट ये था कि अगर 2015 में आपको मौका मिलता उसको डिफेंड करने का, उससे बेटर चीज़ कुछ भी नहीं हो सकती।
और शायद 2012 एकदम ऑस्ट्रेलिया में ही, चूंकि 2015 का वर्ल्ड कप था, मुझे याद है 2012 वो जो ट्राई सीरीज थी 2011 जीतने के बिल्कुल एक साल बाद, जहां पर आप, सचिन और वीरेंद्र सहवाग, ये भारत के वन टू थ्री हुआ करते थे। आपको अचानक से अचंभा लगा जब ये ऐलान किया गया उस वनडे सीरीज में कि ये तीनों सलामी बल्लेबाज रोटेट होंगे, क्योंकि धोनी 2015 वर्ल्ड कप के लिहाज से सोच रहे थे और उन्होंने कहा कि मैं इन तीनों को एक साथ वर्ल्ड कप नहीं खिला सकता हूं क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ग्राउंड बड़े हैं और मुझे अच्छे फील्डर चाहिए। हालांकि तीनों ही नहीं खेले उसके बाद 2015।
देखिए ऑब्वियसली बहुत सरप्राइजिंग था, बिकॉज मैंने अपने करियर में और शायद किसी ने भी किसी के करियर में ऐसा नहीं सुना होगा कि सिर्फ uh, 2012 में ही आप डिसाइड करते हो कि 2015 में आपने किन खिलाड़ियों को खिलाना है। बिकॉज अल्टीमेटली जब आप वर्ल्ड कप के लिए टीम सेलेक्ट करते हो तो किस तरीके के खिलाड़ी उस टाइम पे फॉर्म पे होते हैं वो बहुत मैटर करता है। अगर आज आप अभी से सोच लो कि हमने, चलो अभी से आप सोच सकते हो क्योंकि आपके शायद 10 या 15 वनडे रह गए हैं वर्ल्ड कप से पहले, लेकिन आप 2012 में अगर 2015 का की टीम बनाने की कोशिश कर रहे हो तो वो कहीं ना कहीं अनफॉर्चुनेट है भी और वो अनफेयर है भी तीनों खिलाड़ियों के लिए। बिकॉज इंटरनेशनल क्रिकेट में अगर तो आप फील्ड में लाइबिलिटी हो, अगर आप अपनी बैटिंग से कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे तब you can take a call, लेकिन अगर आप लाइबिलिटी नहीं हो, अगर आप बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर रहे हो, अल्टीमेटली आपकी स्किल बहुत मैटर करती है। आप एज अ बैट्समैन अगर आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो, प्लस एज अ फील्डर अगर आप लाइबिलिटी नहीं हो, तो आई डोंट थिंक सो कि age can be the number.
जब आप ड्रॉप होते हैं, जैसे आप हालिया क्रिकेट में भी देख रहे हैं गौतम, अजिंक्य रहाणे जब से ड्रॉप हुए उनका कॉन्फिडेंस दोबारा नहीं दिखा। पुजारा के साथ भी वक्त वक्त होता रहा, हालाँकि पुजारा ने बड़ी जबरदस्त बैटिंग की है। जब पहली बार इस तरह की सिचुएशन में आप आए, क्या उसने आपके खेल को भी अफेक्ट किया? क्या आपका कॉन्फिडेंस खेल में भी गिरा उसके बाद से, जब आपको आप पर सवाल उठने शुरू हुए कि भाई जिस भी वजह से आपको ड्रॉप किया गया हो?
एब्सोल्युटली, अगर सबसे बड़ी चीज़ इंटरनेशनल क्रिकेट में एक सिक्योरिटी है, और I am sure बाकी खिलाड़ियों को, कई ऐसे खिलाड़ी हैं उनको बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी मिली भी है। अगर आप बड़े से बड़े खिलाड़ी को ये बोलो कि अगर आप इस सीरीज़ में रन नहीं बनाओगे तो आप अगली सीरीज़ में ड्रॉप हो जाओगे, तो उसका बैट ही नहीं उठेगा। अगर जो इतने ग्रेट्स हुए हैं इंडियन क्रिकेट में, उन सबको कभी ना कभी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी मिली है। और अगर आप आज भी देखें तो कई ऐसे खिलाड़ी हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उनको सिक्योरिटी मिलती है, एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मिलती है। तो बट अगर आपको इनसिक्योर रखा जाएगा तो कहीं ना कहीं अगर आप सिर्फ हमेशा अपनी प्लेस के लिए खेल रहे हो तो फिर आप एक ही चीज़ सोचते हो कि मेरे रन बन जाए रादर टीम को जिताने के लिए, because आप हमेशा अपनी प्लेस के लिए खेल रहे हो। तो हाँ, जब ऑब्वियसली क्वेश्चन मार्क उठे थे और वो क्वेश्चन मार्क्स अनफेयर तरीके से उठे थे, ये नहीं कि मैं कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर रहा था। अल्टीमेटली आप कंट्रीब्यूट भी कर रहे हो, आपने वनडे क्रिकेट में रन बनाए हैं, आप टेस्ट क्रिकेट में रन बना रहे थे। हाँ, आपने सौ नहीं बनाया, नो डाउट, मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि मैंने सौ नहीं बनाया, लेकिन अगर आप सीरीज़ देखें जिस तरीके से मैं कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा था, उसके बावजूद जब आप ड्रॉप हुए तो कई बार आपको लगता है, प्लस उसके बाद आपको कोई ये बोला नहीं गया था, कोई रीज़न नहीं दिया गया था, ये रीज़न दिया गया था कि आप बैटिंग अच्छे तरीके से नहीं कर रहे। मुझे याद है Sandeep Patil ने मुझे ये बात बोली थी फ़ोन करके कि आपको रनों की वजह से ड्रॉप नहीं किया गया, आपको आपकी बैटिंग की वजह से ड्रॉप किया गया, कि आपकी बैटिंग जिस तरीके से हम चाहते हैं आप बैटिंग करें उस तरीके से आप टेस्ट में बैटिंग नहीं करें। अब वो मेरे को आज तक उसका रीज़न नहीं पता कि मेरे रनों की वजह से ड्रॉप नहीं किया गया, लेकिन मेरी बैटिंग, क्योंकि मैं बैटिंग अच्छी नहीं कर रहा था, ये सिलेक्टर्स को लगता था, इसलिए उन्होंने ड्रॉप किया। और मैं एक ऐसा,
मुझे आज तक की बात समझ नहीं आई कि बैटिंग करने का तरीका क्या होता है और रन का पैमाना क्या होता है, क्या वो इंटरलिंक नहीं है?
मुझे नहीं पता because, और मैं एक ऐसा इंसान हूँ, मैंने आज तक कभी किसी सिलेक्टर से नहीं पूछा, because मेरा इतना देखो हर इंसान डिफरेंट है।
पूछना चाहिए था वैसे।
मैंने आज तक कभी सिलेक्टर को फ़ोन नहीं किया, मैंने आज तक किसी सिलेक्टर से ये नहीं पूछा कि मैं क्यों ड्रॉप हुआ हूँ, मैंने आज तक किसी सिलेक्टर से ये भी नहीं पूछा। Sandeep Patil चार साल रहे, मैंने एक बार भी उनको फ़ोन करके ये नहीं पूछा कि आप, आपका क्या, आपका क्या पैरामीटर है कि मैं किस तरीके की बैटिंग करूँ या किस तरीके की मैं बैटिंग नहीं कर रहा, बिकॉज हर इंसान इंडिविजुअल, आई थिंक मेरी अपनी बहुत एक सेल्फ रिस्पेक्ट है। मुझे लगता है कि अगर uh, मैं अच्छा करता रहूँगा वो मुझे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन देगा कि रात में मैं किसी को फ़ोन उठा के मिलाऊँ और बोलूँ कि मैं किस तरह, क्यों नहीं मैं सिलेक्ट हो रहा या क्यों नहीं आप मुझे खिला रहे। तो शायद वही रीज़न था, मैंने कभी पूछा भी नहीं। लेकिन हाँ, एक मेरे को जब ड्रॉप होने के बाद एक रीज़न ये ज़रूर दिया गया था कि आपके रनों की वजह से ड्रॉप नहीं किया गया, आपकी बैटिंग जिस तरीके से आप, हम चाहते हैं आप बैटिंग करें उस तरीके से आप बैटिंग नहीं करें, इसलिए आप, आपको सिलेक्ट नहीं करें।
उस दौर के कप्तान धोनी थे, उनसे आपकी रिलेशनशिप अफेक्ट हुई? क्योंकि ये भी बातें आती थी कि आपका और उनके बीच अनबन हो गई उसके बाद से।
एब्सोल्युटली नॉट. आई थिंक बहुत बहुत रूमर्स हैं ये, because ultimately मुझे लगता है कि अगर आप डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन हर जगह होते हैं, फैमिलीज़ में भी होते हैं, टीम्स, टीम्स में भी होते हैं, अगर आप डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन नहीं होंगे, अगर हर इंसान का एक ही ओपिनियन होगा तो कभी ना कभी आपकी ग्रोथ हमेशा हैम्पर करेगी, आप कभी ग्रोथ, आपकी ग्रोथ हो ही नहीं सकती किसी भी चीज़ में। डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन से ही आपको एक अच्छा ओपिनियन निकल के आता है। हाँ, there were differences of opinion, मैं डिफरेंट तरीके से क्रिकेट खेलता था, मेरे डिफरेंट आइडियाज़ थे, लेकिन जब आपका विजन एक है, जब आपका मकसद एक है कि अपने देश को जिताना, अपने देश का नाम रोशन करना, तो मुझे नहीं लगता कि कोई अभी ऐसे डिफरेंसेस थे। अल्टीमेटली मेरी तरफ से तो नहीं थे, मुझे नहीं पता बाकी दूसरे की तरफ से, बट मेरी तरफ से कभी भी नहीं थे, मेरी तरफ से कभी होंगे भी नहीं। Because ultimately मुझे याद, मुझे लगता है कि जब MS Dhoni retire होंगे तो हम दोनों ने सबसे हाईएस्ट, I think सबसे जो खुशी के पल हैं और सबसे ज़्यादा जो बड़ी अचीवमेंट्स हैं, हम दोनों ने इकट्ठे मिलके I think dressing room में इंजॉय करी है, चाहे वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, चाहे वो number one test playing nation हो, टीम हो इंडिया, 2011 वर्ल्ड कप हो, न्यूजीलैंड की टेस्ट सीरीज़ हो, सीबी सीरीज़ हो, साउथ अफ्रीका में टेस्ट सीरीज़ ड्रॉ करना हो, एशिया कप जीतना हो, तो I think हम दोनों ने मिलके ये ड्रेसिंग रूम में इंजॉय करें मोमेंट्स।
वर्ल्ड कप हो।
तो मुझे नहीं लगता कि ऐसे कोई भी कभी रिग्रेट्स होंगे या कभी कोई डिफरेंसेस होंगे।
अच्छा, ये नहीं समझ आता गौतम कि आप अपनी बैटिंग को अपनी ताकत मानते थे या अपने अंदाज को अपनी ताकत मानते थे? क्योंकि बड़े मैचों में पाकिस्तान के खिलाफ मसलन, जहां बड़ा टफ एनवायरनमेंट रहा करता था और अच्छी पाकिस्तान टीम, आपकी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी थी। लोग कहते थे यार जो जिनसे मैदान में भी आपकी लड़ाई होती थी, बाद में उनसे जैसे बात होती है, कहते यार वो ठीक है जिद्दी था पर प्लेयर बहुत बड़ा था। आपकी ताकत क्या थी क्रिकेट एज क्रिकेटर, अगर एक ताकत आप अपनी उठाकर बताएं?
I think mental toughness, because मेरे को हमेशा लगता था, मैंने जैसे बोला है कि मेरी चाइल्डहुड ड्रीम ये नहीं थी कि मेरे को दस हज़ार या बीस हज़ार रन बनाने थे इंडिया के लिए, और वो कभी भी मैंने सोचा भी नहीं था कि मैंने बीस हज़ार रन बनाने या सौ टेस्ट मैच खेलने। शायद अगर मैंने सोचा होता तो मैं शायद खेल लेता, लेकिन मैंने हमेशा ये सोचा था कि टीम को वर्ल्ड कप जिताना है, इंडियन टीम को, इंडियन टीम के वर्ल्ड कप जीतने का पार्ट बनना है, बड़े टूर्नामेंट्स जिताने और टेस्ट सीरीज़ बाहर, इंडिया से बाहर जितानी है। Because मैंने हमेशा ये सुना गया, सुना था कि इंडिया से बाहर इंडिया कभी भी टेस्ट सीरीज़ नहीं जीतती, तो वो एक मेरा ज़रूर मकसद था, वर्ल्ड कप जीतना मकसद था और इंडिया से बाहर टेस्ट सीरीज़ में अच्छा करना मकसद था। एंड फॉर्चुनेटली हम न्यूजीलैंड में टेस्ट सीरीज़ जीते, साउथ अफ्रीका में ड्रॉ करी, वर्ल्ड कप जीते, लेकिन दो जो सबसे लोएस्ट मोमेंट थे वो ये थे कि आप इंग्लैंड में फोर ज़ीरो हारे, ऑस्ट्रेलिया में फोर ज़ीरो हारे, तो शायद वो सबसे लोएस्ट मोमेंट थे। लेकिन एब्सोल्युटली 2011 में, अब जब 2011 के वर्ल्ड कप के बाद और बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस के साथ जा रहे थे, आप इंग्लैंड गए थे इतनी एक्सपेक्टेशंस के साथ कि वर्ल्ड वर्ल्ड चैम्पियंस आ रहे हैं, एंड हमारे पास उस टाइम अटैक था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जहीर खान इंजर्ड हो गए थे, हम चार ज़ीरो वहाँ हारे, फिर ऑस्ट्रेलिया में सेम ईयर चार ज़ीरो हारे, तो वो I think बहुत low, I think probably the lowest moment of my career.
बैक टू बैक भी आ गए थे,
और मेरे को याद है मैंने पर्थ में प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बोला था कि I hope कि मैं वापस ऑस्ट्रेलिया आऊँ और become a part of a test winning team, test series winning team, because वो मेरा अल्टीमेट एम होगा।
winning team.
ऑब्वियसली मौका नहीं मिला, that is irrelevant, because मुझे लगता है कि टेस्ट सीरीज़ इंडिया से बाहर जीतना मेरा बहुत बड़ा मकसद था।
क्या रहेगा आपके दिल के पास सबसे ज्यादा?
I think test cricket, I think test cricket मेरे को हमेशा लगता है टेस्ट क्रिकेट से बड़ी क्रिकेट मुझे लगता है कि ICC test player of the year और न्यूजीलैंड में टेस्ट सीरीज, because मुझे याद है न्यूजीलैंड जब मैं जा रहा था तो उससे पहले मैं इंडिया में बहुत रन बना रहा था, सब कॉन्टिनेंट में रन बन रहे थे, तो हमेशा ये डाउट्स थे कि ये न्यूजीलैंड कंडीशंस में कैसी बैटिंग करेगा या साउथ अफ्रीकन कंडीशंस में कैसी बैटिंग करेगा।
आपकी अचीवमेंट्स।
प्रॉब्ली मैं न्यूजीलैंड सिर्फ एक ही बारी टूर किया, साउथ अफ्रीका एक बारी टूर किया सिर्फ, ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज़ में सिर्फ एक ही बारी टूर किए, तो सिर्फ इंग्लैंड में दो बारी गया हूँ। उसके अलावा कोई भी ऐसी ओवरसीज़ कंडीशंस नहीं है या टूर नहीं है जहाँ पर मैं दो बारी गया हूँ। तो न्यूजीलैंड पे मेरे बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क्स थे एंड I was happy कि मैं जिस तरीके से मैंने कंट्रीब्यूट किया। साउथ अफ्रीका में आई कंट्रीब्यूटेड, चार इनिंग में तीन पचास थे, वहाँ पर ड्रॉ किया उस, उस टीम के अगेंस्ट जहाँ जाक
वो सीरीज हार सकते थे आखिरी दिन, वो आपकी और सचिन की पार्टनरशिप ना हुई होती। मुझे याद है चौथे दिन आपको गेंद लग गया था ना एल्बो पे, इतना सूजा हुआ था।
हम्म, मोने, मोने मॉकनी
तो ये मुझे एक मॉल में दिख गए थे, मतलब खाना खाने गए थे आप और शायद वीरेंद्र सहवाग थे, तो इतना सूजा हुआ इनका एल्बो था। अगले दिन भारत को मैच जो जीत सकते थे बचाने के लिए खेलना था, तो मैंने अपने दफ्तर को कह दिया, मैंने कहा नहीं कल तो Gautam Gambhir बैटिंग नहीं करेंगे, कल किसी और को सलामी बल्लेबाजी करानी पड़ेगी, आप बैटिंग करने आ गए। एक वो मैच केप टाउन और एक Napier. Napier में भी हुआ क्या था, वो आप नींद में चले गए थे कि मतलब मैं जागूंगा ही नहीं, वो गेंदबाज बॉल डालते रहे। आपने तकरीबन दो सवा दो दिन बैटिंग की है वहां पे, ढाई दिन।
ढाई दिन फॉलो ऑन के बाद मुझे याद है कि
अब सहवाग आउट हो गए थे तीसरे दिन शाम को, उसके बाद आप खेलते ही रहे, खेलते ही रहे, खेलते ही रहे।
हाँ, तीसरे दिन। देखिए कई बार आप उस जोन में चले जाते हैं और जहाँ पर आपको लगता है कि आप, आपको और किसी चीज़ का ध्यान नहीं होता, सिर्फ आप बॉल देखते हैं और रिएक्ट करते रहते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ ये थी, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव ये चीज़ ये थी कि मैं वैसे बहुत इम्पेशेंट लड़का था, तो जब आप अपने आप को, अपने टेम्परामेंट को खुद बीट करके अगर आप ढाई दिन बैटिंग कर सकते हो तो I think वो बहुत सेटिस्फैक्ट्री चीज़ थी। Because उससे अगर आप 200 रन तो लोग बनाएंगे, 300 रन भी लोगों ने बनाए हैं, लेकिन जब आप ढाई दिन बैटिंग करते हो और ये सोचते हो, मुझे याद है कि मैंने एक सेशन में I think चौथे दिन एक सेशन में मैंने एक भी रन नहीं बनाया था, तो मैं दो घंटे बैटिंग करी थी और एक भी रन नहीं बनाया था। तो उससे मुझे लगा कि कितनी मेंटल टफनेस है मुझ में। और उसके बाद मैंने रियलाइज़ किया कि मेरे पास ये भी गेम है कि मैं दो दो दिन लगातार या एक दिन पूरा खेल सकता हूँ बिना रन बनाए। तो जब आप एक सेशन दो घंटे खेल के एक भी रन नहीं बनाते तो उससे पता चलता है आपका कि टेम्परामेंट, आप टेम्परामेंटली और मेंटली कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। लोग हमेशा ये बात करेंगे कि जी मेंटल टफनेस इधर से आती है उधर से आती है। मेंटल टफनेस अपने आप को, अपने जो डाउट्स हैं उनको ओवरकम करने से भी बहुत ज़्यादा, एब्सोल्युटली अपनी जो, जो आपके खुद के डाउट्स हैं, जो आपकी खुद की सिचुएशंस आपको लगता है कि आप नहीं हैंडल कर सकते, जब आप उसको ओवरकम करते हो उससे बहुत ज़्यादा मेंटल टफनेस आती है।
सिचुएशन से। और वो ड्रेसिंग रूम कैसा हुआ करता था, उसमें बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स भी थे, आप लोग जीतते थे, नंबर एक बने, वर्ल्ड कप भी जीते, उस ड्रेसिंग रूम को तो आप याद करते होंगे।
बिल्कुल, आई थिंक अगर मैं कोई चीज़ मिस करूँगा आगे जाके तो सिर्फ वो ड्रेसिंग रूम, बिकॉज आप इतने अच्छे मोमेंट्स आपने इकट्ठे बिताए हैं, मतलब 18, 19 या 20 जो लोग होते थे सपोर्ट स्टाफ मिला के, कि जब आप जीतते थे, जब आप अच्छा करते थे, जब जिस तरीके से आप इंजॉय करते थे ड्रेसिंग रूम में, जिस तरीके की कमराडरी थी, वो, वो एक चीज़ आप हमेशा मिस करोगे। और वो एक चीज़ मुझे लगता है कि वो आप कभी वापस नहीं लेके आ सकते। आपने लोज भी बहुत देखे हैं, आपने 4-0 जैसे हमने बात करी इंग्लैंड में, 4-0 ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, हमने बात करी आईसीसी वर्ल्ड कप जो इंग्लैंड में हुआ था, वेस्ट इंडीज़ में हुआ था, लेकिन जो वो अच्छी मेमोरीज़ हैं वो आप पूरी ज़िंदगी याद रखोगे, लेकिन आप वापस कभी नहीं लेके।
और दोस्तियाँ भी तो हैं बड़े खिलाड़ियों के साथ, जूनियर खिलाड़ियों के साथ।
एब्सोल्युटली। और जिस तरीके की दोस्ती है, दोस्ती ये नहीं कि सिर्फ नाम की दोस्ती है, दोस्ती ऐसी थी कि आप अपना दिल, दिल में जो भी होता था आप शेयर कर सकते थे, सिर्फ क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, क्रिकेट के अलावा भी, इवन अपनी पर्सनल लाइफ में, इवन आपके जो नॉर्मल डाउट्स होते हैं उससे भी, इसे कहते हैं दोस्ती। और इसी रीज़न से आपने इतना अच्छा किया, बिकॉज आपको दूसरे, एक दूसरे पे इतना ट्रस्ट होता था कि अगर मैं एक किसी से ये बात करूँगा तो वो बात सिर्फ हम दोनों के बीच में रहेगी, वो एक गॉसिप बन के बाहर नहीं जाएगी। तो ड्रेसिंग रूम में एक ट्रस्ट फैक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ड्रेसिंग रूम एक गुरुद्वारे की या मंदिर की तरह है कि आप जो ड्रेसिंग रूम में चीज़ बात करते हो वो उस ड्रेसिंग रूम में ही रहनी चाहिए, बिकॉज ये हमारे लिए तो एक मंदिर ही है। सारे हमने हाइज लोज, अच्छी फीलिंग, 100 बनाना, ज़ीरो की डिसअपॉइंटमेंट, 200 बनाने की खुशी, सब आप अपने टीममेट्स के साथ ही, अ, मनाते हो। फैमिली तो आपकी आपके साथ ट्रैवल करती नहीं है जब आपकी शादी नहीं होती, तो वही आपकी फैमिली होती है, उन्हीं के साथ आप दुख भी बांटते हो, उन्हीं के साथ आप खुशी भी बांटते हो। तो जब इमेजिन करो कि उस ड्रेसिंग रूम का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता था ना, I am sure कि आगे जाके भी उस ड्रेसिंग रूम की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होगी, वो एक गॉसिप प्लेस कभी नहीं बननी चाहिए।
अच्छा गौतम, आपके आईपीएल में भी तो सक्सेस थी। आईपीएल में आप रोहित शर्मा और आप दो सफल कप्तानों के तौर पर गिने गए। आपके जो कोलकाता नाइट राइडर्स के मालिक हैं शाहरुख खान, वो कहते हैं कि आप हंसते बहुत कम थे। उन्होंने उस दिन आपकी रिटायरमेंट के वक्त शायद ट्वीट भी किया था। तो ये हंसना कम, वैसे तो आप ठीक है, मैंने देखा है कि क्रिकेट नहीं खेलते या interviews नहीं करते तो आप खूब हंसते हैं।
देखिए, मेरे को लगा था कि सच्चाई ये भी है कि मेरे को पैसे का बहुत बड़ा प्रेशर था, जो मेरा पैसे का टैग था के के आर के साथ वो बहुत बिल्कुल, और मैं ये बिल्कुल सच्चाई से आपको बोल सकता हूँ, अगर कोई ये बोले कि मेरे को पैसे का कोई प्रेशर नहीं है, मैंने थोड़ा मांगा था, मुझे तो उन्होंने दिया है, मेरे ऊपर बहुत प्रेशर था, इस तरीके का मैं इंसान हूँ।
2011।
अगर उन्होंने मुझे साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए दिए थे तो किसी ट्रस्ट के साथ दिए होंगे, किसी एक्सपेक्टेशंस के साथ दिए होंगे। तो जब मैं पहले साल जब के के आर में गया तो मेरे ऊपर बहुत प्रेशर था और वो प्रेशर पूरे सात साल रहा है। ऐसा नहीं है कि एक साल या मैंने 2012 में अगर हम टाइटल जीत गए तो 13, 14, 15, 16 और 17 में नहीं रहा, उसके बाद भी पाँच साल बहुत रहे, और सिर्फ इसलिए रहे क्योंकि आपकी खुद से एक्सपेक्टेशन और आपकी आपके ओनर्स से आपके ओनर्स के जो आपकी एक्सपेक्टेशन थी वो बहुत ज़्यादा थी। तो मुझे लगता था कि उस प्रेशर की वजह से भी मैं शायद इन्जॉय ही नहीं कर पाया एंड it was fine. कई हाँ जिताया, लेकिन जैसे शाहरुख ने बोला मैं नहीं हंस पाया, और मैं इसलिए नहीं हंस पाया because मेरे ऊपर वो बहुत बड़ा प्रेशर था।
पर आपने जिताया उनको दो बार।
मेरे को अपने आप को जस्टिफाई करना था, ओनर्स को भी जस्टिफाई करना था कि जो आप मुझे पैसे दे रहे हो, जिस एक्सपेक्टेशन से आप मेरे को लेके आए हो, मेरे को उस एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करना पड़ेगा, नहीं तो मैं डिज़र्व ही नहीं करता। जिस तरीके से लास्ट ईयर आप देखें, लास्ट ईयर मैं तीन करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट था मेरा, लेकिन मैंने एक रुपया नहीं लिया आईपीएल से, इसलिए क्योंकि मुझे लगता था कि मैं अपने सौ रन तीन करोड़ रुपये कभी भी डिज़र्व नहीं करता। सौ रन के लिए तीन करोड़ रुपये आप डिज़र्व नहीं करते, it is the fact. और जब आप इसलिए मैंने, और मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कोई भगवान बन गया हूँ तीन करोड़ रुपये छोड़ के, सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे जेन्युइनली लगता था कि मैं वो पैसे डिज़र्व नहीं करता। मैंने इतनी परफॉर्मेंस नहीं दी थी, चाहे वो एज अ कैप्टन हो चाहे वो एज अ प्लेयर हो। शायद अगर मैंने परफॉर्मेंस दी होती तो मैं बिल्कुल खुशी खुशी एक्सेप्ट करता, लेकिन अगर मैं बिना परफॉर्मेंस के एक्सेप्ट करता तो शायद मैं पूरी ज़िंदगी उस गिल्ट और उस रिग्रेट में रहता कि मैं सौ, सौ रन बनाने के तीन करोड़ रुपये नहीं ले सकता।
मेरे ख्याल दिमाग से कम दिल की ज्यादा सुनते हो शायद, है ना?
शायद यही मेरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ भी है, सबसे बड़ी स्ट्रेंथ यही है।
मुझे लगता है
और कई बार जब आप अपने दिल की सुनते हो तो शायद आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी भी मिलती
पीछे मुड़कर लगता है गौतम कभी कभी कि यार दिल के अलावा दिमाग की भी सुन लेता, या दिमाग आज भी कहता है कि जो दिल ने किया ठीक था।
है। देखो, अगर मैं दिमाग की सोचता सुनता तो मैं कभी भी इतना परफॉर्म नहीं कर पाता, because मुझे नहीं लगता था कि जो ये बड़े मैचेस होते हैं, जो वर्ल्ड कप फाइनल्स होते हैं या ऐसी बड़ी सीरीज़ होती हैं, कई बार आप सिर्फ अपने दिल की सोचते हो और जब आप दिल की सोचते हो तो आपको जेनुइनली सही आंसर मिलता है और प्योर आंसर मिलता है। जब आप अपने दिमाग की सोचते हो तो आप बहुत ज़्यादा चीज़ें मैनिपुलेट करते हो। शायद वही एक रीज़न था कि मैं नहीं सोच पाया दिमाग से। और बहुत लोग मुझे कहते भी हैं कि इमोशनल डिसीजन था, लास्ट ईयर कैप्टनसी छोड़ना बहुत बड़ा इमोशनल डिसीजन था, पैसे छोड़ना बहुत इमोशनल डिसीजन था, लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं बहुत शांति की नींद सो सकता हूँ, because मुझे लगता है कि जो चीज़ मैंने करी है, I think मैं अपने आप को शीशे में देख सकता हूँ, वो सबसे ज़्यादा मैटर करता है।
एक आपने जेस्चर किया था जब आप कप्तान थे भारत के और आपने और विराट ने, विराट का शायद पहला सौ था वो ईडन गार्डन्स में, और आप मैन ऑफ द मैच लेने गए, आपने विराट को कहा कि नहीं ही डिजर्व्स it, आपने ट्रॉफी दे दी। उसके बाद लोगों के जहन में वो भी तस्वीर है जहां आपकी और विराट की कहा सुनी हो गई थी एक आईपीएल के मैच में। आपका और विराट का रिलेशनशिप कैसा है, क्योंकि आप दोनों दिल्ली से और दोनों एक ही तरह के हैं, मैंने देखा है।
देखिए, मैंने, मैंने जो अपना man of the match Virat Kohli को दिया था, सिर्फ इसलिए दिया था, दिया था क्योंकि मुझे पता है कि किसी भी खिलाड़ी के लिए पहला इंटरनेशनल हंड्रेड सबसे ज़्यादा I थिंक इंपॉर्टेंट भी है, सबसे ज़्यादा मेमोरेबल भी है।
important है।
और जब आप उस ट्रॉफ़ी को आप अपने कैबिनेट में रखोगे तो आप पूरी ज़िंदगी वो याद करोगे कि हाँ, इस मैच में मैंने अपना फर्स्ट इंटरनेशनल हंड्रेड बनाया था। शायद मेरे को अगर किसी ने दिया होता तो वो ट्रॉफ़ी मेरे, मेरी I think दिल के सबसे ज़्यादा क्लोज होती, क्योंकि जब भी मैं उस ट्रॉफ़ी को देखता तो मैं कह सकता था कि हाँ, इस मैच में मैंने अपना फर्स्ट इंटरनेशनल हंड्रेड बनाया था। सिर्फ उसी, उसे कोई इस उसके लिए नहीं कि मेरी इमेज बहुत ऊपर चली जाए, because मुझे लगता था विराट कोहली ने जिस तरीके से मेरे साथ बैटिंग करी थी वो डिज़र्व करते थे। अनफॉर्चुनेटली सिर्फ एक को ही मैन ऑफ द मैच मिलता है और इसमें मुझे मिला था, बट मुझे लगता था उन्होंने भी उतनी अच्छी बैटिंग करी थी। प्लस जब आप आर्ग्यूमेंट की बात करते हो, आर्ग्यूमेंट का मेरे को कोई भी रिग्रेट नहीं। जब आप अपनी टीम के लिए खेलते हो तो अपनी टीम को जिताने के लिए खेलते हो, और अपनी टीम, उसमें अगर मेरे को किसी के साथ भी हीटेड आर्ग्यूमेंट करना पड़ा, और मैंने ये पहले भी बोला है, शायद आपकी कॉन्क्लेव में भी मैंने ये बात बोली थी कि मेरे जिन जिन लोगों से हीटेड आर्ग्यूमेंट हुई है, मेरे को कोई ना रिग्रेट है और ना कभी आगे कोई रिग्रेट होगा बिकॉज़ अल्टीमेटली वो कोई पर्सनल नहीं था। मैं अपनी टीम को जिताने की कोशिश कर रहा था, वो अपनी टीम को जिताने की कोशिश कर रहे थे और शायद अगर मैं आगे खेलता और आगे भी अगर हीटेड आर्ग्यूमेंट होता तो होता there is nothing wrong in it जब तक कि मैं उसको पर्सनल नहीं लेके जाता, जो चीज़ फील्ड पे होती है उसको फील्ड पे रहने देनी चाहिए। मैंने उसको फील्ड पे रखा है, उसके अलावा बाहर नहीं लेके गया। बाकी लोगों की अपनी मर्ज़ी है, वो जिस तरीके से उसको लेना चाहें, सोचना चाहें। और अगर आगे भी कभी होता, मैंने ये बात भी बोली है और मैं सेम रिपीट कर रहा हूँ, तो शायद मैं पीछे मतलब मैं पीछे ना मुड़ता।
दिल से आप बहुत साफ हैं गौतम, आपके खेल में और आपकी बातचीत में भी वो दिखता है। इसी लोगों को लगता है कि जो आप पॉलिटिकल इश्यूज पर अपने व्यूज रखते हैं, कहीं आप राजनीति में तो नहीं जा रहे हैं, क्योंकि इलेक्शंस आने वाले हैं बहुत जल्द और बहुत बड़े र्यूमर्स हैं gautam gambhir जो है वो इलेक्शन लड़ने वाले हैं।
बिल्कुल भी नहीं। आई थिंक एब्सोल्युटली मैंने भी बहुत रूमर सुने, बट ऐसी कोई भी बात नहीं है, ना ना मैंने कुछ ऐसा अभी तक सोचा है। और जब मैं सोशल इश्यूज़ के बारे में बात करता हूँ, मैं सोशल इश्यूज़ के बारे में इसलिए बात करता हूँ क्योंकि I think being a tax payer मेरे पास पूरा राइट है गवर्नमेंट से क्वेश्चन करने का। जिस जितना मेरे पास राइट है उतना ही आपके पास राइट है, उतने इस रूम में जितने लोग हैं सबके पास राइट है। अल्टीमेटली अगर मैं टैक्स पेयर नहीं होता तो मेरे पास कोई राइट नहीं है लोगों से, गवर्नमेंट से क्वेश्चन करने का। अगर आप दिल्ली की एयर क्वालिटी देखो, आई थिंक आप अपने आगे आने वाली जनरेशन के लिए क्या छोड़ के जा रहे हो। शायद इसलिए मैंने वो ट्वीट किया था आम आदमी पार्टी के अगेंस्ट, बिकॉज वो पावर में है। अगर बीजेपी पावर में होती या कांग्रेस पावर में होती, मैं शायद सेम वो ट्वीट करता। तो मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई भी इस एंगल से किया कि मैं राजनीति में जाने वाला हूँ या नहीं जाने वाला, बिकॉज अल्टीमेटली जब आप टैक्स पेयर होते हो, जब आप चाहते हो कि आपकी स्टेट अच्छा, आपका देश प्रोग्रेस करे, आपका स्टेट प्रोग्रेस करे और आपको लगता है कि नहीं हो रहा, तभी शायद वो मैं इश्यूज उठाता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया गौतम। हालांकि मेरा बड़ा दिल कर रहा है अगर हम मुमकिन हो कैमरा उठाएं, क्योंकि गौतम की ये दीवार है ट्रॉफीज की, और अभी अभी उन्होंने विराट की उस ट्रॉफी की बात की थी। कुछ इनमें से ऐसी ट्रॉफीज होंगी जो आपके दिल के बड़ी करीब होंगी, अगर हम डाल सकते हैं नजर। ये तो अर्जुन अवार्ड है, ये है आपकी ICC trophy.
ICC test player of the year की ट्रॉफी।
गौतम, बड़ा शानदार करियर रहा और मैं ये अभी भी नहीं मानूंगा कि आपने खेलना छोड़ा है, आप खेलते रहेंगे अपनी बच्चियों के साथ।
बिल्कुल।
Thank you very much Gautam, और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको भी। आ, gautam gambhir आ, कहते हैं ना स्ट्रेट बैट, इनका डेब्यू मैच में भी मैंने ऐसे ही इनका इंटरव्यू किया था उसी होटल में जाकर। लेकिन आ, gautam gambhir एक बड़े खिलाड़ी थे, शायद आ, बहुत जल्दी क्रिकेट इनको छोड़नी पड़ गई उस वक्त इंटरनेशनल क्रिकेट, लेकिन मुझे अच्छी चीज़ ये लगी, शायद आपको भी ये लगी कि इनके अंदर का फाइटर कभी खत्म नहीं हुआ।